हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल ncert tutorial hindi के ऊपर। और यहां पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 9 भूगोल के अध्याय नंबर 1 को, जिसका नाम है भारत आकार और स्थिति। तो यहां पर इस वीडियो के साथ, इस चैप्टर के साथ हम पूरे भूगोल की शुरुआत कर रहे हैं कक्षा 9 के भूगोल की। यहां पर यह जो अध्याय है, इस अध्याय में आपको भारत का एक प्रकार का इंट्रोडक्शन समझना है। मतलब भारत से परिचय आपको करवाया जा रहा है कि भारत का आकार कैसा है, भारत की दुनिया में स्थिति कैसी है, भारत के पड़ोसी कौन हैं, उनसे कैसा रिश्ता है। ये कुछ बा-, बेसिक बातें जो ज्योग्राफी की होती है ना, भूगोल की जो बेसिक बातें हैं, वो आपको भारत के बारे, बारे में यहां पर बताई जाएंगी। तो ये चैप्टर जो है, ये अध्याय जो है, ज्यादा बड़ा है नहीं, छोटा सा अध्याय है। इसको जल्दी से हम लोग पढ़कर खत्म करेंगे। और अगर आप और जल्दी खत्म करना चाहते हैं तो 1.25 के स्पीड पर आप देख सकते हैं, या फिर 1.5 के स्पीड पर भी वीडियो को आप देख सकते हैं। जल्दी से और जल्दी ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा। अब शुरुआत में कुछ इंट्रोडक्शन है तो इसको मैं जल्दी से पढ़कर आगे बढ़ता हूं। यहां पर एक प्रकार से क्या कहता है, कहता है कि भारत विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में से एक है। आपको पता होगा कि हमारे देश में, हमारे पूरे जो भूगोल है, भारत का जो इलाका है, उसमें एक प्राचीनतम सभ्यता पाई जाती थी, सिंधु घाटी सभ्यता, जो कि विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। उसके बाद यहां पर वैदिक सभ्यता भी हुई। तो यानी कि क्या है, भारत एक प्राचीनतम संस्कृतियों या फिर सभ्यताओं में से एक है। और पिछले 5 दशक में भारत में सामाजिक आर्थिक रूप से बहुमुखी उन्नति की है। मतलब कि जब से देश आजाद हुआ है, उसमें दे, उसके बाद देश में हर तरीके से विकास हुआ है, डेवलपमेंट हुआ है। यहां पर आगे कहता है कि कृषि, उद्योग, तकनीक, सर्वांगीण आर्थिक विकास में अद्भुत प्रगति हुई है। भारत का विश्व इतिहास में भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। ठीक है, तो यह भारत के बारे में थोड़ी सी एक प्रकार का इंट्रोडक्शन हो गया, परिचय हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं और मुख्य मुद्दे को समझते हैं। मुख्य मुद्दा क्या है? सबसे पहले बात आता है कि भारत की स्थिति क्या है पूरे भूगोल में, मतलब कि पूरे विश्व में भारत कहां पर है, किस जगह पर है, उसका स्थिति हम कैसे पता करेंगे, ये सारी चीजें यहां पर बात आ जाती है। तो कहता है कि भारत एक विशाल देश है, भारत बहुत बड़ा देश है। भाई कितना बड़ा है यह हम आगे जानेंगे। ठीक है, अब यह कहता है कि यह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और इसका मुख्य भाग आठ दशमलव आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तर अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व देशांतर तक है। अब ये एक प्रकार से भारत की स्थिति बताई गई है पूरे ग्लोब में, यानी कि पूरे पृथ्वी पर, कि भारत आखिर है कहां। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि यह उत्तरी गोलार्ध कहने का क्या मतलब होता है। आपने अभी तक अगर भूगोल पढ़ा होगा पिछले क्लासेस में अच्छे तरीके से तो आपको पता होगा, नहीं पता है तो मैं क्या करता हूं आपको शॉर्ट में बता देता हूं। अब देखिए यहां पर यह पूरे विश्व का नक्शा है, लेकिन इससे हमें सही से समझ में नहीं आएगा, इस वजह से हम इस तस्वीर के ऊपर बढ़ते हैं और यह तस्वीर हमको समझने में काफी मदद करेगा।
इस तस्वीर में आप देख रहे हैं कि यहां पर हमारा भारत है, ठीक है। अब आपको पता है कि जो हमारा ग्लोब है, जो हमारी पृथ्वी है, उस पृथ्वी के बीचों बीच एक रेखा खींची जाती है जो कि बाएं से दाएं की ओर खींची जाती है। ये जो रेखा है पृथ्वी के बिल्कुल मध्य में है और पृथ्वी को दो हिस्सों में बांटती है, और इस रेखा को हम क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा कहते हैं या फिर विषुवत रेखा कहते हैं। और ये जो भूमध्य रेखा है ना, ये हमारा एक प्रकार से पृथ्वी के बीचों बीच है। कैसे बीच में भाई? एक तरफ हमारा क्या है? उत्तरी ध्रुव है और एक तरफ हमारा दक्षिणी ध्रुव है। दोनों ध्रुवों के बीच में यह भूमध्य रेखा है और यह भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो हिस्सों में बांटती है। ऊपर वाला हिस्सा क्या हो गया? हमारा उत्तरी गोलार्ध हो गया, और नीचे वाला क्या हो गया? हमारा दक्षिणी गोलार्ध हो गया। तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो यहां पर हमारा भूमध्य रेखा है उसने हमारे पृथ्वी को दो हिस्सों में बांट दिया, और ऊपर वाला हिस्सा उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध। अब यहां पर इस रेखा से देखिए हमारा भारत ऊपर है या नीचे है? भाई ऊपर है, तो कहां हो गया? उत्तरी गोलार्ध में हो गया, मतलब उत्तर, उत्तरी जो ध्रुव है उसके इलाके में पड़ता है। तो यहां पर गोलार्ध के मामले में हमारा पृथ्वी, हमारा भारत कहां है? उत्तरी गोलार्ध में है। अब आपको पता होगा कि ये जो बीचों बीच भूमध्य रेखा खींची गई है ये क्या है? एक प्रकार का हमारा अक्षांश रेखा है। अब ये अक्षांश रेखा क्या होता है, देशांतर रेखा क्या होता है, ये आपने पिछले क्लासेस में पढ़ा है। नहीं पढ़ा है तो मैं क्या करता हूं, आपको शॉर्ट में, मतलब जितनी जल्दी हो सके इसको समझाने की कोशिश करता हूं। तो यहां पर देखिए, यहां पर आपको समझ में आएगा कि हमारे पृथ्वी के ऊपर कई सारे काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं जो कि हमारे पृथ्वी के इलाके को मापने के लिए, समय का निर्धारण करने के लिए, या फिर किसी जगह की दूरी मापने के लिए, बहुत सारे काम के लिए ये काल्पनिक रेखाएं इस्तेमाल की जाती हैं। अब ये जो रेखाएं हैं ये दो प्रकार की होती हैं। पहला होता है हमारा क्या? पहला हमारा होता है अक्षांश होता है। अब ये अक्षांश रेखा जो है, ये अक्षांश रेखा जो है वो हमने जो भूमध्य रेखा की बात की ना, उसके पैरेलल होता है, यानी उसके समानांतर होता है। यानी सबसे पहले हम क्या करते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के बीचों बीच एक रेखा खींच देते हैं जो कि पृथ्वी को बराबर दो हिस्सों में बांटती है, और इस रेखा के समानांतर एक एक डिग्री पर हम क्या करते हैं, कई सारी रेखाएं खींचते हैं, और ये हमारी कुल मिलाकर क्या हो जाती हैं, अक्षांश रेखाएं हो जाती हैं। अब यहां पर समझिए, यहां पर अक्षांश रेखाएं जो हैं इनकी गिनती कैसे होती है।
इनकी गिनती होती है बीच में से शुरू, यानी जो भूमध्य रेखा है, विषुवत रेखा है, इसको हम जीरो डिग्री रेखा कह देते हैं। और इसके बाद हम एक दो तीन चार ऐसे करते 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 हमारा जो उत्तरी ध्रुव है ये 90 डिग्री हो जाता है। और इसी प्रकार से जो दक्षिणी हमारा गोलार्ध है, यहां पर भी एक दो तीन चार पांच करते करते हम 90 तक जाते हैं, 90 डिग्री हमारा दक्षिणी ध्रुव हो जाता है। इस प्रकार से अक्षांश को हम मापते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से हमारा जो एक और काल्पनिक रेखा है यह है देशांतरीय रेखा। और देशांतरीय रेखा हम कैसे खींचते हैं भाई? तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, यहां पर उत्तरी ध्रुव से रेखा खींचते हैं और इसको खींच कर लाकर हम दक्षिणी ध्रुव में मिला देते हैं। यह हमारा होता है देशांतरीय रेखा। अब ये देशांतरीय रेखा भी हम लोग क्या करते हैं, एक एक डिग्री के अंतर पर रखते हैं, एक एक डिग्री के कोण के अंतर पर रखते हैं। भाई एंगल आपको पता होगा, डिग्री पता होगा क्या बात हो रहा है। तो उस एक एक डिग्री के कोण पर रखने पर कुल मिलाकर हमारे 360 हमारे रेखाएं बन जाती हैं। कौन सी? हमारे देशांतर रेखाएं बन जाती हैं। और यहां पर 90 90 हमारे 180 हो जाते हैं क्या? अक्षांशीय रेखाएं, ठीक है। अब ये देशांतरीय रेखाएं 360 हैं। अब यहां पर भी हम लोग जीरो से शुरू करते हैं। जीरो से कैसे शुरू करते हैं भाई? कौन सा जगह जीरो होगा? तो यहां पर जीरो से शुरू किया जाता है क्योंकि यहां पर कोई भी हमारा बीच में रेखा नहीं है, <coughs> क्योंकि सब देने से बराबर है तो कोई बीच में नहीं है। तो यहां पर किसी एक रेखा को हमने मान लिया कि ये वाला शुरू का रेखा है, पहला रेखा है। कौन सा रेखा भाई? ये जीरो डिग्री रेखा, यानी कि वो रेखा जो कि लंदन के ग्रीनविच से होकर गुजरती है, उसको हमने जीरो डिग्री रेखा मान लिया और बोला कि यहीं से अब गिनती शुरू होगी और यहीं से एक तरफ हमारा पूर्वी गोलार्ध हो जाएगा और एक तरफ हमारा दक्षिणी गोलार्ध हो जाएगा। जिस प्रकार से यहां से बीच में हिस्सा करके हमने उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध किया, उसी प्रकार से ऐसे हम खींचकर एक तरफ हमारा पश्चिमी गोलार्ध और एक तरफ हमारा पूर्वी गोलार्ध हम करते हैं। और यहां पर भी गिनती कैसे चलती है, एक दो तीन करते करते 180 तक, और इधर से हमारा एक दो तीन करते करते 180 तक। इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, इस प्रकार से हम लोग अक्षांश और देशांतर की गिनती करते हैं। अब आपको शॉर्ट में समझ में आ गया होगा कि अक्षांश और देशांतर क्या होता है, कैसे काम करता है। तो यहां पर हमने अभी भारत की स्थिति देखी। अब भारत की स्थिति में हमने देखा कि जो भारत की स्थिति यहां पर बताई गई है, ये कितनी बताई गई है भाई? ये बताई गई है कि देखिए भारत का जो मुख्य भाग है वो 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तर अक्षांश तक है।
अब इसका अक्षांशीय विस्तार की बात यहां पर की जा रही है, मतलब कि ये जो हमारा मुख्य भूमि है ये भारत का इलाका है, इसका जो सबसे निचला इलाका है, मतलब कि जो सबसे दक्षिणी छोर है, ये कितना पर है? आठ डिग्री चार मिनट। ठीक है। अब इसी प्रकार से जो हमारे देश का सबसे उत्तरी इलाका है, सबसे ऊपर वाला इलाका है, ये कहां है? सैंतीस डिग्री छह मिनट। इस प्रकार से हमारे देश का अक्षांशीय विस्तार इतना है, इतना हमारे देश का अक्षांशीय विस्तार है। ठीक है। अब यहां पर हमने एक चीज समझा, अभी तुरंत मैंने बताया था कि हमारा जो देश है वो उत्तरी गोलार्ध में है जब हम अक्षांश की बात करते हैं। लेकिन मैंने देशांतर के मामले में भी कहा कि भाई देशांतर के मामले में भी हमारा पूर्वी और पश्चिमी गोलार्ध होता है। तो यहां पर इस नक्शे को देखिए, इस नक्शे में यहां पर आप देख सकते हैं कि जीरो डिग्री यहां पर है, यहां पर हमारा इंग्लैंड है और यहीं पर लंदन का ग्रीनविच है। यहीं से क्या हो रहा है, जीरो डिग्री हमारा रेखा है, जा रहा है। और यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर से इस तरफ हमारा क्या होता है, पूर्वी गोलार्ध है, यहां पर पूर्वी गोलार्ध है और इस तरफ हमारा क्या है, यहां पर हमारा पश्चिमी गोलार्ध है। ठीक है, तो यहां पर हमारा देश कहां है भाई, पूर्वी गोलार्ध में, और ये बीचों बीच से रेखा जा रही है, भूमध्य रेखा। तो हमारा देश कहां है, पूर्वी गोलार्ध और साथ में उत्तरी गोलार्ध में। ठीक है, समझ गए। तो हमने अक्षांश के मामले में देखा हमारा देश कहां है, अक्षांश के मामले में यहां पर क्या है, उत्तरी गोलार्ध में। ठीक है, और हमारे देशांतर के मामले में क्या है, पूर्वी गोलार्ध में। तो यहां पर हम लोग क्या लिखते हैं, यहां पर जब भी आठ डिग्री चार मिनट लिखते हैं हम लोग अक्षांश के बारे में ना, तो इसके साथ हम लोग उत्तर लगाते हैं। क्यों भाई? क्योंकि यहां पर हम लोग हमारे भूमध्य रेखा से ऊपर वाले अक्षांश की गिनती कर रहे हैं। और वहीं जब हम देशांतर की बात करते हैं तो देशांतर में क्या लिखते हैं, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व। पूर्व क्यों लगा रहे हैं हम लोग? क्योंकि यहां पर हम लोग का जो प्राइम मेरिडियन है, मानक समय रेखा है, उससे हम लोग पूर्व में हैं, मतलब कि पूर्वी गोलार्ध में है। समझ गए? तो यहां पर भारत की स्थिति आपको क्लियर हो गई कि क्या है भाई भारत की स्थिति। अब यहां पर देखिए, यहां पर डिग्री और मिनट क्या होता है इसको मैं आगे बताऊंगा जब यहां पर हम लोग समय की बात करेंगे कि हमारे देश में समय निर्धारण कैसे होता है, वहां पर बात करेंगे। ठीक है, तो इसको मैं आगे छोड़कर बढ़ता हूं। अब यहां पर आगे एक चीज कहता है कि यहां पर भारत में कर्क रेखा जो है, जो कि 23 डिग्री 30 मिनट से गुजरती है, उत्तर से गुजरती है, यह देश को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है। मुख्य भूभाग के दक्षिणी पूर्व में, ये तो द्वीप के बारे में, ठीक है। हम लोग पहले बात कर लेते हैं, पहले बात कर लेते हैं ये कर्क रेखा के बारे में।
अब यहां पर कर्क रेखा क्या है? कर्क रेखा एक प्रकार का अक्षांशीय रेखा है। अब देखिए यहां पर जितने भी अक्षांशीय रेखाएं हैं उनमें से कुछ रेखाएं जो हैं वो, वो ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। उनमें से एक रेखा है कर्क रेखा। अब कर्क रेखा के अलावा आपका मकर रेखा भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसके अलावा आपको आर्कटिक रेखा, अंटार्कटिक रेखा भी महत्वपूर्ण है। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हम लोग का जो कर्क रेखा है, सॉरी इसमें दिखेगा नहीं, इसमें नहीं दिखेगा, मैं दूसरा तस्वीर लगाता हूं। यहां देखिए, यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर कर्क रेखा जो है वो लगभग यहां से होकर गुजरता है, ऐसे गुजरता है, सॉरी यहां से होकर गुजरता है। तो ये कर्क रेखा हमारा क्या हो गया, उत्तरी गोलार्ध में हो गया। इसी के समतुल्य हमारा दक्षिणी गोलार्ध में क्या गुजरता है, दक्षिणी गोलार्ध में हमारा गुजरता है मकर रेखा, ठीक है। अब यहां पर बात करें कर्क रेखा की बात करें तो कर्क रेखा को आप यहां पर देख सकते हैं इस तस्वीर में कि जो कर्क रेखा है वो हमारे देश के बिल्कुल बीचों बीच से, लगभग बीचों बीच से गुजर रहा है, यहां से गुजर रहा है। और इस कर्क रेखा को अंग्रेजी में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहा जाता है और इसका जो एंगल होता है वो होता है हमारा साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है। अब यहां पर एक चीज शायद मैंने नहीं बताया कि जो हमारे देश का विस्तार है, देशांतरीय विस्तार, वो अड़सठ डिग्री सात मिनट से यहां पर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट है, ठीक है। तो ये विस्तार है हमारे देश का। ये हमारा कर्क रेखा बिल्कुल बीचों बीच से गुजरता है, जो जो कि देश को दो हिस्सों में, लगभग दो हिस्सों में बांटता है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे एक और चीज बताया गया है कि यहां पर हमारे देश में, हमारे देश की जो स्थिति है, इसमें हमारे देश का सिर्फ मुख्य भूभाग नहीं है, बल्कि इसके अलावा हमारे देश के पास द्वीप समूह भी हैं, कई सारे द्वीप हैं, उनका समूह है। अब यहां पर कहता है कि हमारे देश के दक्षिण पूर्व में अंडमान निकोबार द्वीप समूह पाया जाता है बंगाल की खाड़ी में, और दक्षिण पश्चिम में हमारा लक्षद्वीप पाया जाता है, लक्षद्वीप द्वीप समूह पाया जाता है जो कि अरब सागर में स्थित है। अब यहां पर अगर आप जरा सा नक्शे में देखें तो नक्शे में आपको पता चलेगा कि यहां पर क्या बात किया जा रहा है। तो यहां पर आप नक्शा देख रहे हैं, इसको मैं थोड़ा सा क्या करता हूं, साफ कर लेता हूं ताकि आपको दिखे क्लियर क्लियर। तो यहां पर देखिए, यहां पर आप नक्शे में देख रहे हैं कि यह हमारे देश की मुख्य भूमि हो गई। अब मुख्य भूमि के दक्षिण पूर्व में यहां पर यह जो द्वीप समूह है, यह है हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जो कि यहां पर बंगाल की खाड़ी में है। और यहीं पर यह हमारा जो द्वीप समूह है, यह है लक्षद्वीप द्वीप समूह, जो कि अरब सागर में है, जो कि हमारे देश की मुख्य भूमि के दक्षिण पश्चिम में है, ठीक है। ये द्वीप समूह की स्थिति भी हम समझ गए। तो यहां पर अगर हम लोग इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो इसके बाद आगे बढ़ने पर यहां पर क्या आता है, हमारे देश का आकार आ जाता है। हमारे देश, हमारा देश कितना बड़ा है, हमारे देश क्षेत्रफल के मामले में कितने नंबर पे आता है, ये सारी चीजें। तो यहां पर कहता है कि भारत के भूभाग का कुल क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार कुछ किलोमीटर है। तो यहां पर सिर्फ आपको 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर लिखा गया है, यही आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का 2.4% है। यह इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा कि भारत का जो क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का कितना है, 2.4%। और यहां पर अगर हम लोग बात करें तो भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है, यानी क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश कौन सा है, भारत है। अब यहां पर देखिए कि भाई कौन-कौन से देश हैं जो कि भारत से बड़े हैं। सातवें स्थान पर भारत आता है, पहले स्थान पर रूस आता है जो कि सबसे बड़ा देश है, इसके बाद कनाडा आता है, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, चीन, इसके बाद ब्राजील आता है, ऑस्ट्रेलिया आता है और उसके बाद फिर भारत का नंबर आता है। तो ये सातवें नंबर पर आता है क्षेत्रफल के मामले में हमारा देश भारत। अब यहां पर इसके बाद कहता है कि भारत की जो स्थल सीमा रेखा है ये कितनी है, 15,200 किलोमीटर है, और समुद्री तटरेखा अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप द्वीप समूह के साथ 7516.6 किलोमीटर है। यानी हमारे देश की सीमा कितनी लंबी है, कितनी बड़ी है, यह बताया जा रहा है। अब देखिए स्थल सीमा कहने का मतलब क्या हुआ, मतलब हुआ कि हमारे देश के बगल में कोई देश है जिसके साथ हम लोग जमीन में सीमा साझा करते हैं। तो भाई यहां पर भारत का नक्शा है, इस तरफ कौन सा देश है, इस तरफ है हमारा पाकिस्तान, ये हमारा पाकिस्तान देश है, ठीक है। इसके बाद यहां पर हम लोग का इस तरफ आ जाता है चीन देश आ जाता है, यहां पर हमारा नेपाल आ जाता है, यहां पर हमारा भूटान आ जाता है, यहां पर हमारा म्यांमार आ जाता है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो यहां पर हमारा बांग्लादेश आ जाता है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि कई सारे देश हैं जिनके साथ हम सीमा साझा करते हैं, और एक देश यहां पर है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान देश के साथ भी हम करीब 108 किलोमीटर की सीमा साझा करते हैं। तो यहां पर सीमा हम लोग का, अगर हम लोग बात करें जमीनी सीमा कितना हम साझा करते हैं भाई, तो जमीनी सी-, सीमा हम लोग साझा करते हैं 15,200 किलोमीटर। कितना, 15,200 किलोमीटर। अब यहां पर बात करें समुद्री सीमा हमारे देश का कितना है, समुद्री सीमा कहने का मतलब है कि हमारा देश का जो तटीय क्षेत्र है, तटीय सीमा कितना है, मतलब कौन जो एक समुद्र के साथ हमारी सीमा कितनी है, तो यह है 7516.6 किलोमीटर। लेकिन यहां पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि ये जो 7516.6 किलोमीटर आपको बताया जा रहा है, इसमें ये सभी द्वीपों के सीमाओं की भी बात की गई है। द्वीपों का जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है समुद्र के साथ, उसकी भी बात की जा रही है, तब ये 7516.6 किलोमीटर होता है। और अगर हम सिर्फ और सिर्फ मुख्य भूमि की बात करें, यानी यहां गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, इसके अलावा उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, इनकी बात करें तो इनका होता है 6100 किलोमीटर, ठीक है। तो ये हमारा देश का सीमा हो गया, सीमा का लंबाई हो गया, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर क्या कहता है, आगे कहता है कि भारत के उच्चम उत्तर पश्चिम, उत्तर तथा उत्तर पूर्वी सीमा पर नवीनतम वलित पर्वत है। अब यहां पर किस पर्वत की बात हो रही है भाई? हिमालय पर्वत की बात हो रही है कि हमारे देश के उत्तर पश्चिम में, उत्तर में और उत्तर पूर्व सीमा पर कौन सा पर्वत है भाई? यह पर्वत है हिमालय पर्वत, जो कि एक प्रकार का नवीनतम वलित पर्वत है। अब ये किस प्रकार हिमालय क्यों नवीनतम वलित पर्वत है, यह हम अगले चैप्टर में बात करेंगे, बस ये आप जान लीजिए। ये कहता है कि इसके दक्षिण का भूभाग उत्तर में चौड़ा है और 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश से हिंद महासागर की ओर संकरा होता गया है। इसके पश्चिम में अरब सागर और मुख्य में और सॉरी पूर्व में बंगाल की खाड़ी स्थित है। यहां पर इसको जरा सा समझने की कोशिश करते हैं। अब ये देखिए, ये आपका भारत का नक्शा है जिसमें कि आपको भारत के भूभाग दिखाए गए हैं कि किस इलाके में किस प्रकार की भूमि पाई जाती है। तो भारत को अगर आप देखें तो यहां पर हमारी सीमा बनती है और यहां पर सीमा पर आप देख रहे हैं कि यहां से जो हिमालय शुरू होता है ऐसे पूरा हिमालय जाता है और यहां तक भी आपका हिमालय ही फैला हुआ है। तो आप देख रहे हैं कि हमारे देश के उत्तर में, हमारे देश के उत्तर पूर्व में, हमारे देश के उत्तर पश्चिम में वलित पर्वत हैं। तो यहां पर तो हिमालय हो गया और यहां पर कुछ एक दो दूसरे पर्वत भी हमारे पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये हमने देख लिया कि भाई एक तरफ हमारा हिमालय हो गया, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि 22 डिग्री के बाद हमारा देश जो है वो एक प्रकार से संकरा होता गया है और हिंद महासागर में जाकर एक प्रकार से खत्म हो गया, समाप्त हो गया है। तो इस प्रकार की हमारी एक प्रकार की भौगोलिक स्थिति है, आकार है हमारे देश का। और यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमारे देश के दक्षिण पश्चिम में क्या है, यहां पर है अरब सागर, अरब सागर हो गया। और हमारे देश के दक्षिण पूर्व में क्या है, बंगाल की खाड़ी है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारा जो भारत है उसका आकार कैसा है, आकृति कैसी है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे कुछ छूटा है क्या? मेरे ख्याल से तो नहीं छूटा है, जी नहीं, नहीं छूटा है, मैंने आपको बता दिया। आगे कहता है कि चित्र 1.3 में देखिए कि अक्षांश और देशांतर का विस्तार लगभग 30 डिग्री है, परंतु फिर भी पूर्व पश्चिम का विस्तार उत्तर दक्षिण के विस्तार की अपेक्षा कम प्रतीत होता है। यहां पर मेन मुद्दा क्या कह रहा है? मेन मुद्दा कह रहा है कि भाई देखो, हमारा भारत का नक्शा जब आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि जो अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है वो लगभग 30 डिग्री है दोनों तरफ से, मतलब ऐसे भी 30 डिग्री और ऐसे भी 30 डिग्री। लेकिन हमको देखने में लगता है कि उच्च लंबाई हमारे देश का ज्यादा है और चौड़ाई कम है, लेकिन ऐसा है नहीं, दोनों की लंबाई चौड़ाई क्या है, बराबर है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बात करें तो आगे यहां पर क्या कहता है, कहता है कि गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में 2 घंटे का अंतर है, अतः 82 डिग्री 30 मिनट पूर्व देशांतर रेखा को भारत की मानक याम्योत्तर माना गया है, जो कि उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर से गुजरती है।
अब यहां पर क्या है, कहता है कि देखिए जिस समय में अरुणाचल प्रदेश में सूरज उगेगा उसके दो घंटे बाद जाकर गुजरात में सूरज उगता है। यह मेन मुद्दा है, समय में अंतर है का यही मतलब होता है कि भाई सूरज अगर गुजरात में है तो उसके दो घंटे पहले ही अरुणाचल प्रदेश में उग चुका है। यह समझने के लिए आपको समझना होगा। इसी वजह से पूरे देश में एक समान समय रखने के लिए, एक बराबर समय रखने के लिए क्या किया गया है, देश के बीचों बीच एक रेखा को मानक याम्योत्तर मान लिया गया है, जिससे कि हमारे देश का समय निर्धारण होता है। अब यह मानक याम्योत्तर कहां से गुजरता है? यह गुजरता है बयासी डिग्री तीस मिनट से, जो कि उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से गुजरता है, और यहीं से पूरे देश का समय निर्धारण होता है। क्लियर है? तो यहां पर समझ गए। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमको देखना होगा कि कहां से मानक याम्योत्तर गुजर रहा है। तो ये देखिए भारत का नक्शा। अब भारत के नक्शे में अगर हम देखें तो बहुत सारी लाइनें मैंने खींच दी हैं, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो यहां पर ये जो आप रेखा देख रहे हैं ना, ये वाला रेखा, ये रेखा है कितना, साढ़े बयासी डिग्री, और ये यहां पर यूपी का यहां से गुजर रहा है, तो यहीं से क्या माना जाता है, इसको मानक याम्योत्तर माना जाता है। यहीं से पूरे देश का समय निर्धारण होता है। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि भाई यहां पर दो घंटे का अंतर बोला जा रहा है, तो दो घंटे का अंतर यहां पर क्यों है? दो घंटे का अंतर क्यों है? अरुणाचल प्रदेश में सूरज दो घंटे पहले क्यों उगेगा? तो उसका छोटा सा मैं आंसर आपको समझाना चाहता हूं, बताना चाहता हूं। अब यहां पर देखिए हमने क्या देखा, हमने देखा कि भाई यहां पर जो हमारा देशांतरीय विस्तार है वो कितना है, लगभग तीस डिग्री है। अब यहां पर जो पृथ्वी है वो इस तरफ घूमती है, मतलब कि इस तरफ घूमती है, तो क्या होगा, हमको पता है कि पृथ्वी घूमती है, सूरज स्थिर है, सूरज नहीं घूमता है। तो यहां पर क्या होगा, सूर्य के जब पृथ्वी इधर जाएगा, इधर की ओर जाएगा, तो यहां पर सूर्य की रोशनी पड़ी, फिर यहां पड़ा, फिर यहां पड़ा, फिर यहां पड़ा, उसके बाद यहां पड़ा, उसके बाद यहां पड़ा, उसके बाद जाकर यहां गुजरात पड़ा, ठीक है। तो यहां पर हमको कैसे पता चला कि दो घंटे बाद पड़ेगा? पड़ेगा, हमें पता चला इस वजह से कि हमारे देश का देशांतरीय विस्तार है तीस डिग्री, ठीक है, तीस डिग्री हमें पता है। अब यहां पर हमें यह पता है एक चीज कि जो सूर्य की रोशनी है उसको एक डिग्री देशांतर पार करने में चार मिनट का समय लगता है। मतलब कि एक डिग्री देशांतर के बीच में जो दूरी है ना, उसको पार करने में चार मिनट का समय लगता है। अब चार मिनट का समय लगता है ना, तो हमने क्या किया, गुना कर दिया चार से, तो यहां पर तीस डिग्री पार करने में कितना समय लगेगा, एक सौ बीस मिनट का समय लगेगा, मतलब कि दो आवर्स का समय लगेगा। तो इसलिए हमें पता है कि जो देशांतरीय विस्तार है हमारे देश का, उसकी वजह से दो घंटे बाद यहां पर कोई भी प्राकृतिक घटना होगा गुजरात में अरुणाचल प्रदेश के दो घंटे बाद, ठीक है।
अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है, भारत तथा विश्व, यानी कि भारत और विश्व के बाद यहां पर बात करने वाले हैं। तो यहां पर कहता है कि भारतीय भूखंड एशिया महाद्वीप के पूर्व और पश्चिम के मध्य में स्थित है। अब यहां पर सबसे पहले तो हमको एशिया देखना पड़ेगा। ये आप एशिया देख रहे हैं। अब एशिया में आप क्या देख रहे हैं भाई, एशिया में आप देख रहे हैं यहां पर कि आपको यहां पर टर्की वगैरह से लेकर यहां पर जापान, इंडोनेशिया सारे आ जाते हैं, इधर रशिया भी आ जाता है। इतने बड़े में से हमारा जो भारत है वो लगभग बीचों बीच में आपको दिख रहा होगा। इधर जितनी दूरी है उतना ही इधर भी है, लगभग बीचों बीच में हमारा भारत है। और साथ में हमारा जो भारत है वो एशिया का दक्षिणी विस्तार है। दक्षिणी विस्तार कहने का मतलब क्या है, एशिया का ये क्या हो गया, उत्तर हो गया, ये पूर्व हो गया, ये पश्चिम हो गया, ये दक्षिण हो गया। और देख रहे हैं कि ये जो पूरा भूखंड है इससे थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है हमारा भारत। तो इसीलिए हम क्या कहते हैं कि दक्षिणी विस्तार है हमारा एशिया का, हमारा भारत, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो यहां पर यही चीज कहता है, भारतीय भूभाग एशिया महाद्वीप का दक्षिणी विस्तार है। हिंद महासागर जो कि पश्चिम यूरोपीय देशों और पूर्वी एशियाई देशों को मिलाता है, भारत को केंद्रीय स्थिति प्रदान करता है। मतलब कि यहां पर नीचे अगर हम लोग देखें तो कौन सा सागर है भाई, तो यहां पर हिंद महासागर है। और ये हिंद महासागर यहां पर जाकर यूरोप के साथ भी जोड़ता है, इधर जाकर हमारा इधर जापान वगैरह सबको जोड़ता है, और इसके बीचों बीच हमारा भारत पड़ता है। मतलब कि हिंद महासागर में हम लोग का बहुत ही मजबूत पोजीशन है। इस वजह से इस सागर का भी नाम क्या रखा गया, हिंद महासागर रखा गया। दुनिया में सिर्फ एक महासागर है जो कि किसी देश के नाम पर है, और वो कौन सा सागर है, इंडियन ओशियन, यानी हिंद महासागर। समझ गए वो क्यों? क्योंकि इस महासागर में जो भारत की स्थिति है उसकी वजह से इसका नाम ऐसा रखा गया है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है कि देखिए दक्षिण का पठार हिंद महासागर में शीर्षवत फैला हुआ है और पश्चिमी एशिया, अफ्रीका, यूरोप के देशों के साथ साथ पूर्वी एशिया के देशों से भी पूर्वी तट के माध्यम से निकटतम संबंध बनाए हुए है। ठीक है, वो तो ठीक है, हम लोग का भाई देश का जो पठार है, दक्षिणी पठार, प्रायद्वीपीय पठार, वो हिंद महासागर में फैला हुआ है, संबंध बना सकते हैं, जा, जा सकते हैं, आ सकते हैं, ये सारी चीजें। हिंद महासागर में किसी भी देश की तटीय सीमा भारत जैसी नहीं है, जो कि मैंने बताया तुरंत अभी। भारत की इसी महत्वपूर्ण स्थिति के कारण एक महासागर का नाम इसके नाम पर रखा गया है। ठीक है, ये सारी चीजें आपको पता चल गई। अब इसके बाद आगे देखते हैं तो आगे हमारे सामने क्या है भाई, तो यहां पर हमारे देश का नक्शा है जो कि मैं बार-बार आपको दिखा रहा हूं। इसके बाद आ जाता है कुछ एक्स्ट्रा बातें हैं, ये क्या कही जा रही हैं जरा सा देखते हैं। तो यहां पर कहता है कि भारत का विश्व के देशों के साथ संपर्क युगों पुराना है।
अब जैसा कि मैंने कहा शुरुआत में ही कि भारत में जो सभ्यता पाई जाती है वो सदियों पुरानी है, विश्व की पुरातनतम सभ्यता भारत में रही है, जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता। तो उस समय से ही दुनिया के जो अलग-अलग इलाके थे वहां से भारत के संबंध काफी अच्छे रहे हैं। और ये संबंध उस समय में समुद्री रास्ते से नहीं होता था बल्कि भूभाग से होता था। मतलब लोग भारत में दर्रों के जरिए पहुंचते थे और यहां से जा, आते थे जाते थे, विचारों का सामानों का आदान प्रदान करते थे। अब यहां पर दर्रे कैसे दर्रे, कौन से दर्रे, क्या बात हो रहा है, जरा सा समझना जरूरी है। तो यहां पर आपको क्या करना होगा, यह तस्वीर देखना होगा। तो यह तस्वीर में आप क्या देख रहे हैं, इस तस्वीर में आप देख रहे हैं कि जो हमारा देश है, इस देश में सभी तरफ आपको पहाड़ दिख रहे हैं। मतलब कि कोई इधर से आना चाहता है तो नहीं आ सकता है, भाई पहाड़ है। इधर से आना चाहता है नहीं आ सकता है, इधर से आना चाहता है नहीं आ सक, नहीं आ सकता है। तो यहां पर क्या होता था कि लोगों को जब इस इलाके में आना होता था, भारत देश में आना होता था या फिर भारत के लोगों को बाहर जाना होता था, तो यहां पर ये लोग क्या करते थे, यहां पर पहाड़ों के बीच में जो एक प्राकृतिक रास्ता होता है, मतलब कि दो पहाड़ हैं ऐसे ऐसे, अब ये दो पहाड़ के बीच में जो एक रास्ता है ना, इसी को हम दर्रा कहते हैं। इसी के जरिए लोग आते जाते थे और यहां से निकलकर यूरोप भी जाते थे, अरब के देशों में भी जाते थे, चीन भी जाते थे। और इसी प्रकार के दर्रों का इस्तेमाल करके इधर से या फिर इधर से या फिर इधर से जिस तरफ जाना है वो आवागमन करते थे। तो दर्रों का काफी इस्तेमाल होता था पहले के जमाने में, जब समुद्री रास्ते इतने पॉपुलर नहीं थे, लोग उतना जानते नहीं थे। ठीक है, अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है कि उत्तरी पर्वत के दर्रों से अनेक यात्री प्राचीन काल में भारत आए, जबकि समुद्री मार्ग बहुत समय तक ज्ञात नहीं थे। मतलब कि बाद में लोगों को जाकर पता चला कि भाई देखो भारत जाना है तो समुद्र के जरिए भी जा सकते हो, आ सकते हो, तब वो समुद्र के रास्तों का इस्तेमाल करने लगे। आगे यही चीज कहता है कि ये जो रास्ते थे इनका उपयोग करके लोग आते थे जाते थे, वहां के विचार जानकारी यहां पहुंचाते थे, यहां के लोग यहां से लोगों से सीख कर कुछ बातें वहां ले जाते थे, सामानों का खरीद बिक्री होता था, लोगों का एक प्रकार से आवागमन होता था, बहुत संपर्क था। इसी प्रकार से जो हमारे उपनिषद के विचार थे, रामायण के विचार थे, इसके साथ साथ पंचतंत्र की कहानियां थी, अंक एवं दशमलव प्रणाली थी, वो सभी कहां पहुंची, दुनिया के दूसरे इलाकों में पहुंची। जैसे अगर हम लोग बात करें तो जो हम लोग गिनती जानते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, दस अंकों की गिनती जानते हैं जीरो से लेकर नौ तक, इसकी खोज भारत में हुई थी। भारत से पहुंची कहां, अरब में, और फिर वहां से कहां पहुंची, पूरी दुनिया में पहुंची। तो ये सारी चीजें कैसे पहुंची, क्योंकि लोगों का यहां से वहां आवागमन होता था। ठीक है, अब यहां पर बात करें तो इसके अलावा मसाले, मलमल, ये कपड़े, व्यापार के अन्य सामान भी दूसरे देशों तक जाते थे। और इसके साथ ही जो दूसरे देश के विचार थे वो भी भारत आते थे, जैसे कि यूनानी स्थापत्य कला या फिर पश्चिम एशिया की जो वास्तुकला है, जो मीनार हैं, गुंबद हैं, जो हम अपने देश में देखते हैं, वो सभी कहां से आए हैं? दूसरे देश से ही आए हैं, ठीक है। अब यहां पर बात करता है भारत के पड़ोसी देशों के बारे में, तो इनको भी जरा सा समझ लेते हैं, जान लेते हैं। तो कहता है कि भारत का दक्षिण एशिया में एक महत्वपूर्ण स्थान है। दक्षिण एशिया कहने का मतलब क्या हुआ भाई? दक्षिण एशिया, एशिया को तो हमने समझ लिए, समझ गए कि एशिया क्या चीज है, दक्षिण एशिया क्या चीज है ये जरा सा समझते हैं। तो यहां पर आप नक्शा देखिए, ये नक्शा किसका है भाई? एशिया का नक्शा है। इसको मैं जरा सा साफ करता हूं। तो एशिया के नक्शे में आप देख रहे हैं कि भाई बहुत सारे देश हैं, लेकिन यहां पर हमें बात करनी है किसकी? दक्षिण एशिया की। तो दक्षिण एशिया जब हम कहते हैं तो उसका मतलब होता है यहां से अफगानिस्तान से लेकर इस प्रकार से जो ये हमारा पूरा सीमा बनता है ना, ये हमारा दक्षिण एशिया है, जिसके लिए एक संगठन भी चलता है जिसका नाम होता है शार्क संगठन। समझ गए? तो यहां पर कई देश आ जाते हैं, भारत आ जाता है, पाकिस्तान आ जाता है, और भी कई सारे देश आ जाते हैं जो कि भारत के पड़ोसी हैं, वो सारे देश लगभग इसमें आ जाते हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो यहां पर क्या है, दक्षिण एशिया में भारत का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, यह तो आपको पता चल गया। और यहां पर भारत में 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, यह भी आपको पता होगा, नहीं पता है तो जान लीजिए। अब उनके नाम कौन-कौन से हैं ये आपको अगर जानना है तो एक वीडियो मैंने बनाया था पहले, तो उसका आप आई बटन में यहां फिर यहां आप आई बटन में देख सकते हैं, मैं वीडियो डाल दूंगा कौन-कौन से राज्य हैं, कौन-कौन से केंद्र शासित प्रदेश हैं, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर अगर हम, अगर हम लोग बात करें तो यहां पर कहता है कि भारत की भूमि की सीमाएं उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ, उत्तर में चीन और नेपाल और भूटान के साथ, पूर्व में म्यांमार और बांग्लादेश के साथ हैं, दक्षिण में समुद्र पार हमारे पड़ोसी दो द्वीप समूह राष्ट्र हैं, श्रीलंका, मालदीव, ठीक है। भारत और श्रीलंका के बीच छोटा समुद्री रास्ता पाक जल संधि तथा मन्नार की खाड़ी है। मालदीव लक्षद्वीप समूह के दक्षिण में स्थित है। अपने पड़ोसी देशों के साथ भारत के भौगोलिक और ऐतिहासिक संबंध बहुत अच्छे रहे हैं। अपनी एटलस में एशिया के मानचित्र में देखा कि भारत कैसे अलग दिखाई देता है। अब यहां पर मुख्य मुद्दा हमारे सामने बच गया है कि भारत के सभी पड़ोसियों को हम जरा सा नक्शे में समझ लें, तब हमारे हमारे लिए आसान होगा, बेहतर होगा समझना कि यहां पर क्या बात होता है। अब यहां पर अगर हम ये नक्शा देखें या फिर ये तस्वीर देखें तो इसमें आपको क्या दिखेगा, यहां पर दिखेगा कि इस तरफ हमारे देश की इस तरफ कौन सा देश है भाई, पाकिस्तान है, ठीक है। अब इसी के बगल में यहां पर जरा सा सीमा, कितना सीमा, 108 किलोमीटर का सीमा हम लोग अफगानिस्तान के साथ भी साझा करते हैं। तो अफगानिस्तान हमारा पड़ोसी है, बिल्कुल पड़ोसी, जिसके साथ हम लोग का सीमा है। हाँ, एक बात है कि भाई देखो, पाकिस्तान ने इतने इलाके पर कब्जा करके रखा हुआ है, इसलिए हम लोग अभी डायरेक्टली अफगानिस्तान नहीं जा सकते। जब वो एक प्रकार से भारत में आ जाएगा तब हम लोग डायरेक्टली पैदल चल के अफगानिस्तान जा सकते हैं, ठीक है। फिर यहां पे क्या है, यहां पे चीन है, यहां पे नेपाल है, यहां पर भूटान है, यहां पर म्यांमार है और यहां बांग्लादेश है, जिनके साथ हमारा सीमा साझा होता है।
अब इसके बाद दो देश आ जाते हैं और ये दो देश हैं जिनके साथ हम समुद्री सीमा साझा करते हैं। मतलब उन देशों के साथ हमारा सीधा जमीनी रिश्ता नहीं है, बल्कि बीच में समुद्र का पानी आता है। तो एक देश तो यहां हो गया श्रीलंका। श्रीलंका के बीच में और भारत के बीच में पाक जल संधि है और यहां पर मन्नार की खाड़ी है और साथ में हमारा जो मालदीव देश है वो लक्षद्वीप के थोड़ा सा इस तरफ पाया जाता है। तो ये नक्शे में नहीं दिखाया गया है, मैं आपको बता दे रहा हूं। यहां पर मालदीव देश है जो कि एक द्वीप देश है। द्वीप देश कहने का मतलब कि उसका कोई पड़ोसी नहीं है, जमीनी पड़ोसी नहीं है, बल्कि उसका क्या है, एक प्रकार का चारों तरफ समुद्र ही है। ठीक है, तो यहां पर आप समझ गए कि भारत की स्थिति क्या है, भारत के पड़ोसी कौन हैं, उनके साथ रिश्ता कैसा है, आकार क्या है, विस्तार क्या है, सभी चीजें समझ गए। तो यहां पर हमारा यह अध्याय जो है यह समाप्त होता है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले अध्याय के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।